इस बार के ipl के अंदर जितनी ड्रामेबाजी प्लेयर्स को लेके हो रही है ना, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ipl के अंदर एक्चुअली होगा क्या फाइनली। क्योंकि अगर आप बात करो जॉश हेजलवुड की, तो भाई वो बाहर हो गए हैं क्योंकि उनकी वाइफ प्रेग्नेंट है, उनको उनके साथ टाइम स्पेंड करना है। He will be available after one May. अभी यही खबर उड़ती उड़ती आ रही है कि शायद मिचेल स्टार्क ने भी काट दिया है किसी का, किसका काटा है, जिसने खरीदा है। लेकिन अगर मैं बात करूं ऑनेस्टली मेरे हिसाब से जहां पे मिचेल स्टार्क की बात आती है, मेरे पास इसकी कोई पक्की इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन उड़ती उड़ती खबर है। लेकिन अगर मैं तुम्हें बताऊं जो सबसे ज्यादा जबरदस्त खबर आ रही है, 15 करोड़ के अंदर मुंबई इंडियंस ने HARDIK PANDYA को खरीदा ipl के अंदर कैप्टन करने के लिए मुंबई इंडियंस को, यानी कि अंबानी जी ने 15 करोड़ रुपए HARDIK PANDYA को दिए। अब पता चल रहा है कि HARDIK PANDYA ही इंजर्ड है, तो हो सकता है वो first basically first part of the IPL के लिए अवेलेबल ही ना हो, तो हो सकता है HARDIK PANDYA की जगह इस बार फिर से कोई नया कैप्टन देखने को मिले। क्योंकि जहां तक मुझे लगता है डिग्निटी पे बात आएगी तो शायद रोहित कैप्टन ना करें, क्योंकि अब उन्हें बिना बताए हटाया गया था कैप्टनसी से। लेकिन अगर डिग्निटी को साइड पर रख के टीम की सोची जाए तो मेरे हिसाब से जो बेस्ट ऑप्शन मेरे ख्याल से मुंबई इंडियंस के पास पहले भी था और अब भी है, वो है ROHIT SHARMA as a captain back again. तो तुम्हें क्या लगता है कि मुंबई इंडियंस को ROHIT SHARMA के साथ जाना चाहिए या कोई नया कैप्टन ढूंढना चाहिए मुंबई इंडियंस को HARDIK PANDYA के इंजर्ड होने के बाद? तो भाई पहले तो मेरे को ये HARDIK PANDYA का सिस्टम समझ में नहीं आ रहा। पहले बोल रहे थे कि semifinal of the world cup he will be fine with his injury, फिर बोलने लगे कि फाइनल्स तो खेलेंगे ही खेलेंगे हार्दिक, फिर बोलने लगे कि ipl तो पक्का खेल लेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि इंजरी का चक्कर कुछ ऐसा चल रहा है, जिस हिसाब से गेम चल रही है ना कि प्लेयर्स आज की डेट में ipl खेलने में ज्यादा इंटरेस्टेड है वर्ल्ड कप से या कोई और बड़े टूर्नामेंट से। अनडाउटेडली भाई पैसा बोलता है। लेकिन अगर मैं बात करूं इस बार इन अ वे मैं खुश भी हूं, थोड़ा दुखी भी हूं, क्योंकि HARDIK PANDYA को खेलते हुए हम नहीं देख पाएंगे ipl के अंदर बिकॉज ऑफ हिज इंजरी। लेकिन जहां पे मेरी खुशी की ठिकाना नहीं है, हो सकता है हम ROHIT SHARMA को वापस एज अ कैप्टन देख लें। तो आप क्या चाहते हो कमेंट सेक्शन में मेरे को लिख के बताना। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर दबा दो, बिकॉज आप लोगों के लिए क्रिकेट अपडेट्स तो मैं लेके आता ही रहूंगा। अब ये चैनल हमेशा के लिए रेगुलर रहेगा, पक्की बात। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Will see in another video guys. जय हिंद, मिलता हूं बहुत जल्दी। और हाँ, एक और जबरदस्त रूल आ गया है, और वो रूल कुछ इस प्रकार है कि एक ओवर में 2 बाउंसर कर सकते हैं बॉलर्स इस ipl. जय हिंद।